टमाटर और प्याज की बढ़ती कीमतों में खड़ी दिन्जाएं वालों के लिए गाजियबाद जिले के लिए लोगों के ओर राहत बड़ी खबर है यहाँ पर लोगों को टमाटर 30 रुपे और प्याज 25 रुपे प्रति किलो बेच अज जा रहा है लेकिन जस्ता प्याज और टमाटर एक व्यक्ति को 2 किलो ग्राम से अधिक नहीं दिया जाएगा लोगों को रहत देने के लिए मंडी समीति साईवबाद मंडी में स्टॉल लगाकर लोगों को सस्ती कीमतोपड़ प्याज और टमाटर उकलवत करा रही है प्याज और टमाटर की आवक कम होने से देश बन में पियाज और टमाटर के दाम आसमान छू रहे हैं टमाटर 80 रुपे किलो, तो प्याज 40 रुपे किलो विक रही है दिवाली करीब होने की वज़ा से सब्जियों की मांग और जादा बड़ी है हाला कि साहिवबाद मंडी में थोक में प्याज 25 उर्पे और टमाटर 30 उर्पे किलो आ रहा है लोगों को रात देने के लिए मंडी समीती साहिवबाद ने थोक तामों पर गाजीबाद के लोगों को प्याज और टमाटर उपलब कराने का निर्ने दिया है साइवबाद सब्जी मंडी के गेट नमबर एक के पास समीती द्वारा स्टॉल लगवा दिया गया है लोग इस स्टॉल से टमाटर और प्याज खरीट सकते हैं एक व्यक्ति को 2 किलो ग्राम से अधिक प्याजवे टमाटर नहीं दिया जाएगा लोगों को प्याज और टमाटर के लिए थैला ले जाना पड़ेगा मंडी समीती की ओर से पॉलथीन नहीं दी जाएगी वीरू गोट, Market Times TV